हेलो एवरीवन, तो आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में अपन single candle order block या एंट्री पैटर्न्स के बारे में अपन पढ़ने वाले हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसे entry pattern के बारे में बताने वाला हूँ जो कि आपका हाईली टाइम फ्रेम पे वर्क करेगा, ठीक है। अगर आप मेरे से जानना चाहते हैं कि इसमें टाइम फ्रेम कौन सा रहेगा तो वो भी मैं मेंशन कर देता हूँ। या तो आपका यहाँ पे वीकली होना चाहिए, ठीक है। वीकली नहीं है तो आपका यहाँ पे डेली सपोज कर लिए। अगर डेली नहीं है तो यहाँ पे आप फोर आवर्स या इससे अबव टाइम आप ले सकते हैं। मिनिमम ये टाइम फ्रेम आपको यूज़ करना है। आप वन मिनट टू मिनट करना चाहे वो आपकी इच्छा है, फिर अगेन एंड अगेन इन चीज़ों के लिए, ठीक है। और ये सारी की सारी जो चीज़ें काम करेगी order block के ऊपर काम करेगी, जिसको मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस अपन करेंगे एज अ बड़े टाइम फ्रेम पे, यानी कि फोर आवर या आप वीकली या डेली टाइम फ्रेम पे अपन इस चीज़ को देखेंगे। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, कोई भी इसको समझ सकता है, कोई भी इसको कर सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि इसके लिए आपको कुछ चीज़ें पहले सीखनी होगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आपको सिर्फ ये देखना आता है कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहाँ है तो ये वहाँ पे वर्क कर जाएगा डेफिनेटली, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा समझते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे मार्केट का जो स्ट्रक्चर है वो कैसे है। सबसे पहले मार्केट ने यहाँ पे एक रेड कैंडल बनाई, देन हल्का सा मार्केट ने यहाँ पे क्या किया, बाई मूव दिया, ठीक है। बट ये इसको क्लोज नहीं कर पाया। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये इस लेवल पे सपोर्ट लेवल पे आके कैंडल क्लोज हो गई, ठीक है। तो ये आपका जो स्टेप है ये फर्स्ट स्टेप है। तीन कैंडल के अंदर एक स्टेप बना, सिंगल कैंडल के अंदर भी एक स्टेप बन सकता है, बट डिपेंड करता है कि उस टाइम पे मार्केट क्या है, मार्केट की सिचुएशन क्या है, मार्केट बाई साइड जा रहा है या सेल साइड जा रहा है। तो सपोज करिए यहाँ से मार्केट सेल डायरेक्शन में आया, यहाँ पे कोई एक सपोर्ट लेवल था, वहां पर ये कैंडल क्लोज हो गई। ये आप फाइव मिनट की कैंडल सपोज कर सकते हैं, वन आवर की कर सकते हैं, वीकली कर सकते हैं, डिपेंड ऑन यू। आपको मैं ये सारी की सारी चीज़ें लाइव चार्ट पे भी एक बार करके दिखा दूंगा, तो आपको आपकी आपको सारी की सारी जो चीज़ें इजीली समझ में आ जाए। तो सेम प्रोसेस को अगर अपन इसको नेक्स्ट यानी कि नेक्स्ट पे फॉलो करें तो सबसे पहले क्या हुआ, जो यहाँ पे मार्केट वन टाइम डाउन आया था, अगेन यहाँ पे क्या मार्केट वन टाउन डाउन आया। डाउन आने के बाद में सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेने के बाद जो नेक्स्ट कैंडल बनती है वो कैंडल क्या करती है कि यहाँ पे इसको ब्रेक कर देती है, ठीक है, इसके लेवल को ब्रेक कर देती है, ठीक है, और ऊपर की तरफ क्लोजिंग दे देती है। तो ऊपर की तरफ जैसे ही कैंडल क्लोजिंग देती है तो आपका जो ये कैंडल है ये आपका बन जाएगा SCOB, यानी कि single candle order block, ठीक है। यानी कि जैसे ही ये मार्केट यहाँ पे आता है और कैंडल को क्लोज करके जो रिसेंट वाली कैंडल है उसके टॉप को क्लोज कर देता है, तो ये आपका single candle order block बन चुका है।
अब single candle order block बनने के बाद नेक्स्ट कैंडल जो बनेगी वो भी आपका एक डिसाइड करेगी कि आपका मोमेंट क्या कहना चाहता है, आपका मोमेंट जो स्ट्रॉन्ग है, वीक है या क्या है। तो जैसे ही यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनती है फर्स्ट वाली, देन अगेन सेकंड एक कैंडल बनती है जो कि ग्रीन है और काफ़ी बड़ी कैंडल बनती है। तो आप ये भी चीज़ें समझ सकते हैं कि जितनी बड़ी कैंडल होगी उतना ही बड़ा वहाँ पर स्ट्रॉन्ग आपको देखने को मिलेगा। जितनी छोटी छोटी कैटन्स कैंडल्स होगी उतना ही आपको वहाँ पे वीकनेस भी देखने को मिलेगा। तो इस एरिया पे क्या है कि यहाँ पे जो दो ग्रीन कैंडल बनी वो स्ट्रॉन्ग कैंडल्स है। तो इस स्ट्रॉन्ग साइन की मदद से आप ये समझ सकते हैं कि यहाँ से मार्केट क्या करेगा, अब बुल जाने का ट्राई करेगा, ठीक है। तो जैसे ही मार्केट का एक करेक्शन यहाँ पे क्या हुआ, डन हुआ। डन कैसे हुआ, ये वाला, सॉरी, यहाँ पे मार्केट ने ये सारी एक्टिविटी अपनी तरफ से डन कर दी है, ठीक है। ये एक्टिविटी मार्केट ने डन कर दी। सबसे पहले मार्केट डाउन आया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेने के बाद बाई साइड मार्केट चले गया, ठीक है। थर्ड स्टेप पे मार्केट क्या करेगा वो समझते हैं थोड़ा सा। तो थर्ड स्टेप पे क्या करेगा, सबसे पहले फर्स्ट स्टेप पे मार्केट डाउन आया, सेकंड स्टेप पे आपने एक single candle order block, इस टॉप पे मार्केट ने ब्रेक दिया एंड मार्केट यहाँ तक आता है। यहाँ तक आने के बाद जो आपने ये एक order block बनाया फर्स्ट कैंडल का, इसको बोलते हैं order block. तो या तो इस मार्केट इस order block में आएगा, अगर इस order block में नहीं आता है तो जो आपकी फर्स्ट ग्रीन कैंडल थी उसके टॉप से आप बाइंग कर सकते हैं एंड इस कैंडल का जो भी लो विक रहेगा वो आपका यहाँ पे एसएल रहेगा, ठीक है। तो यहाँ से आपने क्या करना है, बाइंग करना है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये थर्ड स्टेप आपका ये होगा एंड फोर्थ स्टेप में आप यहाँ पे बाइंग करेंगे। तो ये आपका एक entry pattern है, इस पैटर्न को आपने फॉलो करना है और ये काफ़ी बार आपको देखने को मिलेगा। ये टू मिनट पे भी मिलेगा, थ्री मिनट पे मिलेगा, एवरी टाइम फ्रेम पे आपको देखने को मिलेगा। बस डिपेंड ये कि आप इसको कैसे यूटिलाइज करते हैं एंड कैसे आप इस ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है ये, ठीक है। अब थोड़ा सा अपन इसको लाइव मार्केट में समझते हैं कि एक्चुअली मार्केट क्या करता है एंड किस तरीके से अपना सिनेरियो बनाता है। तो यहाँ पे ये वन आवर का यूरो यूएसडी का चार्ट है, अपन रिसेंट वाला ही चार्ट लेते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले मार्केट क्या करता है, यहाँ पे मार्केट डाउन आया, इस सिनेरियो पे मार्केट डाउन आया। डाउन आने के बाद मार्केट यहाँ से इतना अप गया, ठीक है। यहाँ पे अप जाने के बाद क्या हुआ, मैंने आपको बताया था जो फर्स्ट कैंडल होगी या तो वहां तक आएगा या जो भी आपका एक कैंडल का एरिया होगा। तो इसने ब्रेक कहाँ दिया, इस एरिया के ऊपर। ये सभी का ब्रेकआउट ये एरिया है, यानी इस एरिया के ऊपर इसने क्या किया, सभी कैंडल्स को ब्रेक दिया है। और जिस कैंडल के थ्रू ये ब्रेक हुआ है वो ये वाली कैंडल, ठीक है। मैं इसको एरो से मार्किंग कर देता हूँ ताकि आपको थोड़ा कंफ्यूजन दूर हो जाए। ये वाली कैंडल, इस वाली कैंडल पे ब्रेक हुआ है। तो इस कैंडल को अगर आप देखते हैं।
ठीक है। तो ये आपकी बन गई SCOB single candle order block, ये वाली order block कैंडल। अब यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, जो भी आपका लास्ट वाला एरिया है जहाँ पे आप यहाँ पे देख रहे थे, तो यहाँ पे आप एसएल लगा दीजिए, स्टॉप लॉस, एंड यहाँ पे आप बाइंग लगा दीजिए। ये आपका बाइंग हो गया। तो फर्स्ट हाई ये क्लोज हो गया, सेकंड हाई ये, जितना भी आपको लेना है आपके ऊपर है। तो ये एरिया आपका डन हो चुका है, ठीक है। सेम इसी तरीके से मैं आपको एक दो स्ट्रक्चर और दिखाता हूँ जो आपको क्लियर हो जाएंगे ये सारी चीज़ें, ठीक है। नेक्स्ट स्ट्रक्चर ये छोटे टाइम फ्रेम पे था, इसी को अपन बड़े टाइम फ्रेम पे देखते हैं। सबसे पहले मार्केट क्या हुआ, डाउन आया, डाउन आने के बाद मार्केट अप गया एंड देन मार्केट अगेन यहाँ पे डाउन आया। अब यहाँ पे जो order block है, ये वाली candle order block है पूरी की पूरी, एंड इसकी क्लोजिंग आप यहाँ पे कंसिडर कर लीजिए। ये एक बार ये रिटेस्ट हुआ एंड अगेन मार्केट क्या करेगा, अब यहाँ से कल जैसे मंडे को ओपनिंग होगा तो यहाँ से मार्केट बाई साइड जाना स्टार्ट कर देगा। तो फर्स्ट प्रायोरिटी ये है कि आपका मार्केट हो सकता है कि इस कैंडल से रिजेक्शन ले ले, यहीं से रिजेक्ट होकर नीचे सेल आ जाए। अगर यहाँ से नहीं होता है देन उस केस में मार्केट का टॉप सिनेरियो ये रहेगा। एंड आपका अगर इसको ब्रेक कर देता है फिर यहाँ से आप लिक्विडिटी बेस पे एंट्रीज प्लान कर सकते हैं। तो ये आपका ऑप्शन रहेगा, ठीक है, जिस पे आप कुछ भी एंट्रीज वगैरह प्लान कर सकते हैं। कुछ और देखते हैं अपन इसमें, थोड़ा सा कुछ और एंट्रीज ढूंढने का ट्राई करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले मार्केट क्या हुआ, अप गया, मार्केट इतना सा डाउन आया, अगेन यहाँ से मार्केट अप गया, मार्केट इतना सा डाउन आया, अगेन यहाँ से अप गया एंड मार्केट यहाँ पे डाउन आया। अब देखिए मार्केट यहाँ पे डाउन तो आया लेकिन काफ़ी टाइम बाद आया, देन अलग-अलग मोमेंट यहाँ पे क्रिएट किए मार्केट में। तो मार्केट का ये जो order block है, इस order block को मार्केट ने रिटेस्ट ही नहीं किया, तो ये आपका वर्क नहीं करेगा। दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, जो अपना रूल था उसको भी फॉलो नहीं किया, तो इस वजह से भी अपन इसको नहीं लेंगे। देखिए सबसे पहले क्या हुआ, मार्केट डाउन आया, मार्केट डाउन आने के बाद क्या हुआ, अप गया, ठीक है। अब मैं आपको इसमें वो चीज़ सिखा रहा हूँ जो आपको सीखनी है। अप जाने के बाद देखिए यहाँ पे हुआ क्या है, मार्केट डाउन आया, एक मार्केट ने ग्रीन कैंडल बनाई बट मार्केट इसको तोड़ नहीं पाया। अगेन मार्केट ने कैंडल बनाई बट ब्रेक नहीं हुई। नेक्स्ट जो कैंडल बनी वो ब्रेक हो चुकी है। अब ब्रेक तो हुई लेकिन प्रॉब्लम ये कि मार्केट रिटेस्ट करने आया नहीं, वापस यहाँ पे बाई चले गया। तो अब आप क्या करेंगे, अब आप इस जोन का वेट करेंगे कि मार्केट कब इस एरिया पे आए एंड कब मैं यहाँ से अपना बाइंग प्लान करूँ। तो मार्केट यहाँ पे आया लेकिन मार्केट ने नीचे क्लोजिंग दी, लेकिन यहाँ से अगेन आपको बाई दे गया। यहाँ पे मार्केट ने ट्रैप किया, क्यों? क्योंकि पीछे ने कुछ ना कुछ पेंडिंग था मार्केट का, हो सकता है आई थिंक यस, इस liquidity को लेने के लिए मार्केट आया था, इस liquidity को कलेक्ट करने के लिए मार्केट आया था, liquidity कलेक्ट किया, मार्केट बाई साइड चले गया। ठीक है, कुछ और एग्जाम्पल से अपन समझते हैं इसको। यहाँ पे देखिए मार्केट ने क्या किया, सबसे पहले मार्केट यहाँ से डाउन आया, सेम चीज मार्केट ने कैंडल क्लोज नहीं की, यहाँ पे जाके मार्केट ने ये कैंडल क्लोज की। ठीक है, कैंडल क्लोज की तो अपन यहीं पे वेट करेंगे order block का, बट मार्केट यहाँ से बाई हुआ। बाई होने के बाद ये कैंडल मार्केट ने यहाँ पे नीचे लगाई। अब नीचे लगाई तो अपना order block कहाँ था, यहाँ पे। तो इसी order block में अपन वेट करेंगे एंड then जैसे ही मार्केट आएगा अपन यहाँ से एंट्री करेंगे। सॉरी, ये आपका एसएल, ये इस लेवल तक और ये बाइंग। तो इस तरीके से आपको ये सारे ट्रेड्स वगैरह प्लान करने हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा। तो अपन मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।